आज मैं Christmas के लिए ख़ास kulkuls की रेसिपी लाई हूँ। ये दिखने में जितना सुंदर है उतना ही बनाने में आसान और काफ़ी स्वादिष्ट है, झटपट बन जाता है। तो चलिए वीडियो की ओर जाते हैं। उसके लिए बर्तन में यहाँ मैंने लिया है एक चौथाई कप जितना Semolina यानी कि रवा। साथ में यहाँ हम डालेंगे एक चौथाई कप जितना पिघला हुआ घी। तो जो भी मेजरिंग कप लोगे समान रूप में ले लेना। अब चम्मच की सहायता से हम एकदम अच्छे से मिला लेंगे और इसे बाजू में 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम पीसी हुई चीनी बना लेते हैं। तो उसके लिए छोटी सी मिक्सी जार में एक चौथाई कप जितना दानेदार चीनी डाल देंगे, ढक्कन लगाएंगे और इसे एकदम अच्छे से बारीकी से पीस लेंगे। अब ये जो पीसी हुई चीनी है ये बनकर तैयार है, इसे बाजू में रख लेते हैं। अब हम ये जो बर्तन है इसमें क्या करेंगे, एक कप जितना मैदा यानी कि ऑल पर्पस फ्लावर डालेंगे। हाथों का इस्तेमाल कर कर एकदम अच्छे से इस मिश्रण को एकजुट करेंगे। धीरे धीरे कर कर आप देखोगे ये जो मिश्रण है बिल्कुल रेती जैसा नज़र आएगा। एकदम अच्छे से आपको इसे मिलाना होगा। अब आपको क्या करना है, बिल्कुल ऐसे हाथों में एकजुट पकड़ कर देखना है। अगर ये ऐसे आकार आता है मतलब ये तैयार है। अब इसमें यहाँ मैं डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच जितना नमक, साथ में हम डालेंगे पीसी हुई चीनी। अब इन सबको हम हाथों का इस्तेमाल कर कर एकदम अच्छे से मिला लेंगे। तो ये स्टेप बाय स्टेप फॉलो करोगे तो आपको एकदम परफेक्ट kulkuls मिलेगा। अब इसमें यहाँ मैं डाल रही हूँ एक चौथाई कप जितना नारियल का दूध। इसका जो वीडियो का लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देती हूँ। अगर नारियल ना हो तो इसके जगह में आप गाय का दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर वो भी ना हो तो पानी भी मिला सकते हैं। अब ये डाल देंगे। अब हम एकदम अच्छे से एक आटे में गूंथ लेंगे। तो हमने इसमें रवा डाला है तो वो क्या करेगा, जो भी इसमें जो मॉइस्चर है वो पूरा पी लेगा और ये एक अच्छे से आटे में तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए हमारा आटा तैयार है, एकदम परफेक्ट बना है। इससे हमें एकदम कुरकुरा और crunchy kulkuls मिलेगा। अब हम क्या करेंगे, इस बर्तन के ऊपर प्लेट रख देंगे और 15 मिनट के लिए इसे कमरे के तापमान पर यही आटे को छोड़ देंगे। तो 15 मिनट हो गया है। अब चलिए हम kulkuls बनाना शुरू कर लेते हैं। तो बिल्कुल ऐसे छोटे-छोटे आटे की लोइयाँ तोड़नी होगी, हाथों में गोला बनाना होगा और फिर हम kulkuls बनाएंगे। तो ऐसे आप सारे लोइयाँ तैयार कर लेना। तो यहाँ मैं फोक का इस्तेमाल कर रही हूँ, फोक नहीं तो एक साफ कंघी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मेरे पास सिर्फ फोक था इसलिए मैं इससे ये जो डिज़ाइन है वो बना रही हूँ। अगर आप कंघी का इस्तेमाल करोगे उससे और सुंदर डिज़ाइन आएगा। तो ये देखिए मैंने सारे आटे की लोइयाँ तैयार कर ली। अब हम फटाफट एक एक कर कर बारी बारी से kulkuls बना लेंगे। यहाँ मैंने जो रेसिपी दिखाया है इसमें मैंने कम मात्रा से बनाया है। अगर आप इससे डबल क्वांटिटी का बना रहे हो तो आप किसी का मदद लीजिए, ये बनाते वक्त किसी का हेल्प लीजिए और इसे बना लीजिए, तो काफ़ी आसानी होगी आपको बनाने में। और हमारा सारा kulkuls ऐसे बनकर तैयार हो गया है। तो ये तलने के लिए तैयार है। अब चलिए हम आगे की प्रोसेस की ओर जाते हैं। तो उसके लिए यहाँ मैंने कढ़ाई में तेल रखा है। तेल जैसे ही हल्का सा गर्म होता है मध्यम धीमे आंच में, सावधानी से हम एक एक कर कर ये जो kulkuls है इस तेल में डाल देंगे।
एकदम सावधानी से आपको एक एक कर कर डालना है। ध्यान रखना है आंच को एकदम तेज नहीं रखना, नहीं तो kulkuls जो है वो जल जाएंगे और अच्छे नहीं बनेंगे। बस मध्यम धीमे आंच में इसे सुनहरा बुरा रंग होने तक ही आपको इसे तलना है। तो ये देखिए हमारे जो kulkuls है ये बनकर तैयार है, एकदम परफेक्ट रंग आया है। इससे ज़्यादा तलने की ज़रूरत नहीं है, नहीं तो वो जल जाएगा। अब सावधानी से हम इन kulkuls को पेपर टॉवल में निकाल लेंगे और हमारा एकदम क्रिस्पी और crunchy kulkuls Christmas के लिए बनकर तैयार है। तो ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करना और आपके अनुभव मेरे साथ कमेंट सेक्शन में शेयर करना। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर कर सपोर्ट करना। देखने के लिए धन्यवाद।